नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के अगले एपिसोड में। आज हम चर्चा करने वाले हैं option trading की विथ technical analysis. अब इसका फ़ायदा ये है कि मार्केट चाहे ऊपर जाए या मार्केट नीचे जाए, आप मार्केट में नए ट्रेडर हो या मार्केट में एक्सपीरियंस ट्रेडर हो, दोनों ही इसको अप्लाई कर सकते हैं और बहुत अच्छा रिटर्न ले सकते हैं। हाँ, शर्त यह है कि इस वीडियो को आप लास्ट तक ध्यान से देखें बंधु, स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें, ठीक है। और कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में लिखें, I am ready to help you out. अगर आपको मेरी पर्सनल अटेंशन चाहिए, you can join my courses, ठीक है। अदरवाइज आप चाहें तो वीडियो ट्यूटोरियल्स भी परचेज कर सकते हैं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। बट अगर स्ट्रैटेजी को ध्यान से देखोगे तो इसी से काम चल जाएगा, पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हाँ, चलते हैं आगे, इस स्ट्रैटेजी को समझते हैं। तो इस स्ट्रैटेजी का नाम है BB breakout option trading strategy, जो कि एक्सपायरी डे और Weekly पे वीकडेज में आप ट्रेड कर सकते हैं इस स्ट्रैटेजी को अप्लाई करके, और कोई नौसिखिया भी कर सकता है। बट बोलूँगा यही कि बॉस नौसिखिए हो तो फ्यूचर एंड ऑप्शन से डायरेक्ट स्टार्ट मत करो, और स्टार्ट करो तो किसी मेंटर के अंडर में करो, क्योंकि ये मार्केट बहुत प्रॉफिट देती है तो बहुत ज़्यादा रिस्क भी आता है। एनीवेज, तो इसका ऑब्जेक्टिव ये है कि आप एक्सपायरी डे ट्रेडिंग पे अगर इसको अप्लाई करें तो लगभग पाँच से दस गुना रिटर्न तक दे सकती है। शर्त यह है कि market neutral sideways, exact sideways flat नहीं जाना चाहिए। हाँ, किसी भी डायरेक्शन में जाएगा आपको फायदा देगा। दूसरा यह है कि अगर आप Weekly ट्रेडिंग करते हैं, यानी कि आपने आज खरीदा, चार पाँच दिन के बाद बेच दिया, तो आपको टू टू थ्री टाइम्स का रिटर्न देगी, यानी कि आपका दो सौ से तीन सौ परसेंट का मुनाफा आ सकता है। अब चाहे प्राइस किसी भी डायरेक्शन में हो, you can make good handsome return. हाँ, सावधानी जरूर रखें। स्ट्रैटेजी क्या होगी? स्ट्रैटेजी में हम Bollinger band breakout का यूज करेंगे और साथ में हम लॉन्ग स्ट्रैंगल को कंबाइन करेंगे। चलिए समझते हैं कैसे इस स्ट्रैटेजी को अप्लाई करा जाए। राइट, तो इसके लिए ये Bollinger band का चार्ट है। अगर Bollinger band आपको नहीं पता क्या होता है, कैसे यूज़ करते हैं, तो ऊपर अभी एक वीडियो आएगी Bollinger band की, उसको आप ज़रूर देखें। मेरे technical analysis का फ्री कोर्स है जो कि आई इस यूट्यूब चैनल पे है, और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब ज़रूर करें और उस प्लेलिस्ट को देखें, बहुत मज़ा आएगा। एनीवेज, तो यहाँ पे जो Bollinger band है, आप देखेंगे ये एक अपर बैंड होता है और फिर इसका लोअर बैंड होता है, और अपर और लोअर बैंड इस रीजन में स्क्वीज हो रहे हैं।
राइट, यानी कि इस रीजन में दब रहे हैं। तो जब Bollinger band दबता है, एक स्क्वीज होता है, तो ये बताता है कि प्राइस की कितनी कम वोलेटिलिटी है। वोलेटिलिटी इसलिए कम होती है क्योंकि वहाँ पे या तो बायर नहीं है या सेलर नहीं है और ट्रेडिंग नहीं हो रही है। तो ट्रेडिंग क्यों नहीं होती? ट्रेडिंग इसलिए नहीं होती क्योंकि बायर और सेलर डायरेक्शंस डिसाइड नहीं कर पाते कि ऊपर जाएगा या नीचे। बट फिर कुछ टाइम के बाद ऐसा होता है कि या तो मार्केट मेकर्स, ऑपरेटर्स खरीदना चालू करते हैं, प्रमोटर्स चालू करना खरीदना चालू करते हैं ताकि डायरेक्शन दिया जाए, या फिर आम पब्लिक की राय बन जाती है। तो बैंड स्क्वीज के बाद आपको अक्सर प्राइस में डायरेक्शन दिखाई देगा। तो ये जो स्ट्रैटेजी होती है Bollinger band की, ये जॉन बॉलिंजर ने काफ़ी टाइम पहले दी थी और इसी स्ट्रैटेजी को हम अप्लाई कर रहे हैं ऑप्शन की ट्रेडिंग में। अब हमें ये समझना है कि एग्जैक्टली हमारा जो ये जो बैंड स्क्वीज है इसमें trade कहाँ करें। तो ये जो breakout आप देख रहे हैं ये पोजीशन होती है जो कि डायरेक्शन बताता है प्राइस का, पर हम जो है यहाँ पे डायरेक्शनल ट्रेडिंग कर नहीं रहे, हम यहाँ पे नॉन डायरेक्शनल ट्रेडिंग कर रहे हैं, यानी कि मार्केट न्यूट्रल स्ट्रेटजी अप्लाई करेंगे। कई बार ऐसा होता है कि बैंड स्क्वीज होने के बाद हमारी जो डायरेक्शन होती है आ, उसकी असेसमेंट फेल हो जाती है, यानी कि हम हमें लगता है नीचे जाएगा, प्राइस ऊपर जाएगा, चला जाता है। तो एक बात तो तय है कि बैंड स्क्वीज के बाद प्राइस डायरेक्शन लेगा, ठीक है, बट कौन सा डायरेक्शन लेगा ये भी पता चल जाता है, ठीक है। कैसे पता चलेगा एग्जैक्टली, तो मेरी Bollinger band की वीडियो देखिए, या फिर आप चाहें तो मेरा एक डिटेल्ड कोर्स भी ले सकते हैं, नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का है सिर्फ। और मेरे से पर्सनल टच चाहिए, आप चाहते हैं मैं लाइव ट्रेडिंग में Pravin Khetan सर के साथ सीखूं, तो आप हमारा कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। पाँच छः महीने का कोर्स है, सुपर professional trader आप बन जाएंगे। एनीवेज, तो मैं कह रहा था कि आपको बैंड स्क्वीज के बाद प्राइस हमारा किसी न तो किसी डायरेक्शन में जाएगा, ठीक है। अब ये सिचुएशन होती है जहां पे हम अपनी ऑप्शन की स्ट्रेटजी को लगाएंगे। तो breakout के बाद, ठीक है, हम एग्जीक्यूट करेंगे ऑप्शन। कौन सा स्ट्राइक प्राइस लेंगे ये अभी मैं आपको बताता हूं। तो ये हमारे दो सिचुएशंस है जहां पे हमारा breakout हुआ और इसके बाद हम ऑप्शन की स्ट्रेटजी को एग्जीक्यूट करेंगे। उससे पहले जरूरत नहीं है, पहले करोगे थोड़ा टेंशन होगी क्योंकि वी डोंट नो कि uh, जो बैंड है वो प्रॉपर स्क्यूज स्क्वीज हुआ है या नहीं हुआ है, या डायरेक्शन ले रहा है या नहीं ले रहा। तो बैंड स्क्वीज के बाद breakout का इंतजार करेंगे। किस चीज का breakout? मूविंग एवरेज का breakout. किसी भी Bollinger band में 20 पीरियड का moving average at the centre line होती है। यहाँ पे येलो लाइन जो है सेंटर लाइन है मूविंग एवरेज की। तो जब इससे प्राइस ऊपर चला जाए या प्राइस इससे नीचे चला जाए किसी भी डायरेक्शन में, तो हम दोनों साइड की पोजीशन बनाएंगे। बोले सर डायरेक्शनल है प्राइस, एक ही साइड जा रहा है, तो क्यों ना हम सिर्फ कॉल बाय कर ले, मूविंग एवरेज से प्राइस ऊपर गया तो, या फिर हम मूविंग एवरेज से प्राइस नीचे गया तो कॉल सेल कर ले, क्यों ना करें ऐसा।
देखो ऐसा इसलिए नहीं करते क्योंकि जो नोवाइस ट्रेडर होते हैं उनको बिल्कुल आइडिया नहीं होता डायरेक्शन गेस करने का। दूसरा, Bollinger Band स्क्वीज होने का मतलब नहीं है कि डायरेक्शन जो है मूविंग एवरेज के breakout वाली पकड़ेगी, कई बार डायरेक्शन चेंज भी हो जाती है। So on the safer side हम दोनों डायरेक्शन का पोजीशन बनाएंगे, ठीक है, और विल इंश्योर कि प्रीमियम उतना ना देना पड़े और हम अच्छा प्रॉफिट निकाल के लेके जाएं, ठीक है। रिमेंबर हमारा जो Weekly टारगेट होगा वो टू टू थ्री टाइम्स का रहेगा, यानी कि दो सौ से तीन सौ परसेंट का, ठीक है। तो इसमें हमारी एंट्री कहाँ बनेगी, तो अभी जो मैं आपको एंट्री दिखा रहा हूँ बना के, वो हम लोग बना रहे हैं डेली चार्ट पे। आप इसको Intraday में भी कर सकते हैं। तो आप बाय करेंगे ओटीएम कॉल, ठीक है, नेक्स्ट एक्सपायरी की, नियर वाली नहीं, नेक्स्ट एक्सपायरी की, Weekly एक्सपायरी की, और आप बाय करेंगे ओटीएम पुट नेक्स्ट एक्सपायरी की, नियर वाले की नहीं करेंगे, या जो करंट एक्सपायरी आने वाली है उसकी नहीं करेंगे। तो ये पोजीशन आप बनाएंगे। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन उठता है कि आ, कितना प्रॉफिट बनाया जा सकता है, जैसे मैंने बोला दो से तीन गुना, और अभी मैं आपको इस वीडियो में आ, टेस्ट करके बताऊंगा। दूसरा, क्या इस स्ट्रेटजी को Intraday में अप्लाई किया जा सकता है? हाँ, इसको आप Intraday में अप्लाई कर सकते हैं। और इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो। अगर मेरे पास ज़्यादा नहीं, हज़ार लाइक भी आती है और सौ शेयर्स भी होते हैं, ठीक है, तो मैं वो आपको Intraday वाली स्ट्रैटेजी भी बताऊंगा। अभी फ़िलहाल मैं आपको Weekly वाली स्ट्रैटेजी बता रहा हूँ। तो वीडियो में आगे चलने से पहले एक चीज़ का ध्यान जरूर रखें, अगर आप Intraday स्ट्रैटेजी कर रहे हैं या बहुत ज़्यादा ट्रेडिंग करते हैं तो आपको एक ऐसा ब्रोकर चाहिए जो कि ब्रोकरेज नहीं लेता हो। जब आप किसी option strategy में काम करते हैं तो आपको दो या तीन लेग की या दोनों साइड की ट्रेड की ब्रोकरेज देनी पड़ जाती है, है ना। जैसे स्ट्रैंगल बनाए तो दोनों साइड की देनी पड़ेगी। पर जब अब ऐसा नहीं होगा, आपको चुनना चाहिए नए जमाने का ब्रोकर। सो एक ऐसा ब्रोकर होना चाहिए जो चाहे जितनी भी ऑप्शन ट्रेड कर लो, कितनी लेग बना लो, जीरो ब्रोकरेज ले। इसके लिए आई सजेस्ट एम स्टॉक, पहले भी सजेस्ट किया है। बाय पेइंग नाइन नाइन्टी नाइन आप फुली जो ज़ीरो ब्रोकरेज प्लान से अकाउंट ओपन हो जाता है और एडिशनल नाइन नाइन्टी नाइन ए एम सी देने से लाइफ टाइम फ्री हो जाता है। आप intraday, future option, mutual fund, currency, IPO सारे सेगमेंट में फ्री में ट्रेडिंग कर सकते हैं। You can check M stock website for detail. Check this sample contract note मैं दे रहा हूँ, यहाँ देखो, no brokerage in any segment. आप इसका ब्रोकरेज कैलकुलेटर भी ट्राई करके देखो, आपको पता चलेगा कि आप एक्चुअल में कितना बचा रहे हैं। एम स्टॉक के प्लेटफॉर्म पे बीस लाख ट्रेड एक दिन में एग्जीक्यूट हुए। कोई छोटा ट्रेडर नहीं है या ब्रोकर नहीं है। That's an achievement. Last one year में they have added five lakhs user, बहुत तेजी से बढ़ रहा है। और गजब की बात यह है कि छह सौ crore plus margin trading facility लोगों ने यूज करी।
एमटीएफ फैसिलिटी के थ्रू आप सिर्फ 6.99 एनुअल इंटरेस्ट पर आप स्टॉक्स की Delivery ले सकते हैं, which is one of the lowest in industry. Delivery में उठाओ, स्विंग ट्रेडिंग करो, सेव भी कर सकते हो। M Stock app has new features, very amazing features, one click order execution, voice search, pre-design index, basket orders, बहुत कुछ। मेरा एसेट बहुत पुरानी कंपनी है, लगभग 15 साल पुरानी कंपनी है, and it is over, it has over 170 billion asset under management. It's a mega mega size investment bank. Mirae Asset Capital Market India Private Limited is a well established and registered company with SEBI, NSE, BSE in India. तो पूरा सेफ है, फालतू के चीजों में मत जाओ। तो बंदो एक बार एम स्टॉक का भी ट्रेडिंग और डीमैट अकाउंट ओपन करा के देखो, इसका मोबाइल ऐप चला के देखो। You will save thousands of brokerage, taxes and interest. I am giving link into the description below, आप उसको देखो, must check it after the video. Start your account now. चलिए इस स्ट्रैटेजी को हम लोग टेस्ट करके देखते हैं काम करती है नहीं, और एग्जैक्टली कहाँ पे हम ट्रेड करेंगे। तो चलिए स्ट्रैटेजी को हम लाइव मार्केट में समझते हैं कैसे उसको अप्लाई किया जाएगा। तो मैंने अपना Trading Account खोला हुआ है एम स्टॉक का। तो पहले तो आप चार्ट खोल लेते हैं निफ्टी का इंडेक्स, और निफ्टी इंडेक्स पे मैंने यहाँ क्लिक किया तो ये मेरा चार्ट खुल गया। निफ्टी 20,855 चल रही है आज, और इसके ऊपर हम इंडिकेटर्स अप्लाई करेंगे। Bollinger band मैंने लगा दिया, Bollinger band. तो ये हमारा डेली का चार्ट है, आप देखिए ये हमारा डेली का चार्ट है। और अच्छा 1 मिनट का है, चलिए डेली पे आ जाते हैं। ये हमारा डेली का चार्ट है और इसी का स्क्रीनशॉट जो है मैंने यहाँ से लिया था। आप स्क्रीनशॉट लेके किसी के साथ भी शेयर कर सकते हैं। अगर आपने जैसे मेरा कोर्स वगैरह लिया हुआ है, आपको हेल्प चाहिए होती है तो आप स्क्रीनशॉट लेकर के मेरे को ऐप में शेयर कर देते हैं, मैं वहाँ पे फीडबैक दे देता हूँ। एनीवेज, तो यहाँ पे हमने देखा कि हमारा ये जो एरिया था जहाँ पे हमारा प्राइस नीचे गया, हमें एक चीज़ का इंश्योर होना होता है कि प्राइस जो है मूविंग एवरेज को नीचे तोड़े और बैंड हमारा स्क्वीज हो, तो डायरेक्शन मिलना चाहिए बैंड स्क्वीज के बाद। तो जैसे यहाँ पे बैंड स्क्वीज हुआ और फिर प्राइस को नीचे का डायरेक्शन मिला, सिमिलरली यहाँ पे बैंड स्क्वीज हुआ और प्राइस को ऊपर का डायरेक्शन मिला। जब तक प्राइस एक डायरेक्शन में है, बैंड स्क्वीज होता जा रहा है, हम कुछ नहीं करेंगे। बट जब बैंड के ऑपोजिट डायरेक्शन में प्राइस तोड़ता है मूविंग एवरेज को, यानी कि जो नैरो रेंज है उससे फिर बैंड खुलने लग जाती है। तो ये एक ऐसा रीजन होता है जहाँ पे आप पोजीशन बनाते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे 19 तारीख को प्राइस बैंड से नीचे आ गया था, पर फिर भी टच कर रहा था। तो या तो 19 को आप पोजीशन बना ले या 20 को बना ले जब हमारा प्राइस नीचे आया था, ठीक है। तो इसकी पोजीशन हम कैसे बनाएँगे, हमें ये ध्यान रखना है कि हमें आउट ऑफ द मनी, यानी कि ये लेवल का उन्नीस हज़ार आठ सौ इकसठ है, मतलब उन्नीस हज़ार आठ सौ पचास, ठीक है। अब राइट हैंड साइड में प्राइस देखेंगे लिखा रहा है, आ, इसका हम कॉल बाय कर लेंगे और हमारा उन्नीस हज़ार चार सौ पचास यानी चार सौ पैंतालीस दिख रहा है तो चार सौ पचास के आसपास का हम पुट बाय कर लेंगे। तो हमारा ये एक लॉन्ग स्ट्रैंगल बनेगा। अब प्राइस चाहे ऊपर जाए या प्राइस नीचे जाए हमारा प्रॉफिट आएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं हम लोग कि कैसे इस स्ट्रेटजी का क्या हमें रिजल्ट मिलता है। तो इस स्ट्रेटजी को आपने समझ लिया। अब यहाँ पे क्या होता, आप अगर ट्रेडर होते तो आप यहाँ फीड कर लेते इस स्ट्रेटजी को अपने अकाउंट में, जो भी आपका अकाउंट है एम स्टॉक का, जैसे मैंने एट नंबर वॉच लिस्ट ली, ठीक है, ये वॉच लिस्ट अंडर स्कोर सेवन आ रहा है, तो यहाँ पे हम यहाँ पे निफ्टी ले लेते, ठीक है, जो भी आपकी निफ्टी है उन्नीस हज़ार आठ सौ पचास के आसपास की आपकी निफ्टी बनती, वो आप यहाँ पे ऐड कर लेते कॉल, ठीक है। तो अगर आपको कॉल चाहिए तो आप कॉल सर्च कर लो, ठीक है। तो उन्नीस हज़ार आठ सौ पचास की कॉल आप ऐड कर लेते। इसी तरह से आपको पुट ऐड करनी थी चार सौ पचास की, तो आप चार सौ पचास की पुट ऐड कर लो, ठीक है, आप यहाँ पे पुट ऐड कर लो। तो इस हिसाब से आपके पास दोनों स्ट्राइक प्राइसेस यहाँ पे ऐड हो गई and you can easily trade. आप बास्केट ऑर्डर भी लगा सकते हैं, आप नॉर्मल ऑर्डर भी प्लेस कर सकते हैं। बट चलिए हम लोग इस स्ट्रैटेजी को बैक टेस्ट करते हैं अपने अकाउंट में, ठीक है। तो बैक टेस्टिंग के लिए हम लोग यूज़ कर रहे हैं ऑप्स्ट्रा। तो ऑप्स्ट्रा पे हम लोग आ गए और ऑप्स्ट्रा जो है काफ़ी अच्छा सॉफ्टवेयर है। आ, ये रहा हमारा सॉफ्टवेयर। तो यहाँ पे मैं ऑप्शन सिमुलेटर पे जाता हूँ और यहाँ पे हमने डिसाइड करना है कि लगभग ये अट्ठारह अक्टूबर है, उन्नीस अक्टूबर के आसपास, तो छब्बीस अक्टूबर की एक एक्सपायरी आएगी और फिर हम करंट वाली नहीं करेंगे, हम नेक्स्ट वाली करेंगे। तो नेक्स्ट वाली एक्सपायरी को पकड़ते हैं, तो दो नवंबर वाली करते बीस अक्टूबर को, ठीक है, दो नवंबर वाली बीस अक्टूबर को करते, क्योंकि आ, हमने ये डिसाइड किया था कि जो करंट वाली है जो छब्बीस को एक्सपायर होगी वो नहीं करेंगे, आ, उसके बाद वाली करेंगे, दो नवंबर वाली। थोड़ा सा टाइम हमारे पास रहता है एडजस्टमेंट का, ठीक है। तो निफ्टी हमने ले ली, दो नवंबर की तारीख ले लेते हैं, लेट सपोज अट्ठारह अक्टूबर से चालू करते हैं और दो नवंबर तक इसको कैरी करते हैं, ठीक है। अब ये आ गया हमारा, तो ऑप्शन चेन भी आ गई। अब हमें अट्ठारह अक्टूबर को पोजीशन बनानी है या बाद में, तो एम स्टॉक पे अगर हम देखें तो हमारा जो एक्सपायरी है बीस अक्टूबर के आसपास पोजीशन बनानी है। तो आगे चलते हैं, उन्नीस अक्टूबर, बीस अक्टूबर, बीस अक्टूबर आ गया, ऑप्शन चेन लेते हैं। अब इसमें पोजीशन बनाते हैं। पोजीशन कौन सी, हमारी एनालिसिस के हिसाब से आ, ये जो Bollinger band का अपर हिस्सा है ऊपर का अट्ठा उन्नीस हज़ार आठ सौ पचास के आसपास का आ रहा है, इकसठ आ रहा है, बट क्लोजेस्ट आएगी उन्नीस हज़ार आठ सौ पचास की कॉल। तो उन्नीस हज़ार आठ सौ पचास की कॉल हमने चौवन रुपये की आ रही है, बाई कर ली, एक ही लॉट ले लेते हैं एट पोजीशन। और हमने देखा कि लोअर बैंड हमारा आ रहा है उन्नीस हज़ार चार सौ पचास का, तो हम ले लेते हैं उन्नीस हज़ार चार सौ पचास का लोअर बैंड बाय एड। तो अब इससे क्या हुआ, हमारा लॉन्ग स्ट्रैंगल स्ट्रैटेजी बन गई, ठीक है। अब प्राइस इधर जाए या प्राइस इधर जाए आपको फ़ायदा देगा। टोटल हमारा जो कॉस्ट है वो आया सात हज़ार तीन सौ का, यानी कि आपको जो नुकसान है टोटल वो सात हज़ार तीन सौ का रहेगा पूरा प्रीमियम का, अगर एक्सपायरी पे मार्केट इसी रेंज में रह गई, बट उसकी चिंता नहीं है। अब हम इसको आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं क्या होता है। तो सीधा तेईस अक्टूबर आएगा क्योंकि इक्कीस और बाईस को सैटरडे संडे है। हमारा सात सौ रुपये का नुकसान आ रहा है इस दिन। नेक्स्ट डे चलते हैं, ठीक है। अब ये हमारा है पच्चीस अक्टूबर, हमारा दो हज़ार कुछ का प्रॉफिट आ, आ रहा है, दो हज़ार तीन सौ का। फिर हम अगले दिन चलते हैं, अगले दिन हम देखा हमें पंद्रह हज़ार रुपये का फ़ायदा आ रहा है, यानी कि मार्केट इस दिन काफ़ी गिरी है और सुबह नौ बजे गिरी हुई है, यानी कि मार्केट नेगेटिव है। तो थोड़ा सा इसको और बढ़ा के देखते हैं सेम डे। तो मैंने यहाँ पे तीस मिनट और बढ़ाया, फिर मैंने यहाँ पे तीस मिनट और बढ़ाया, फिर मैंने यहाँ पे तीस मिनट और बढ़ाया। दिए देखो आप लगभग उन्नीस हज़ार के प्रॉफिट पे हो, यानी कि आपने जो इन्वेस्ट किया था वो किया था लगभग सात हज़ार रुपये और आपको मिल रहा है यहाँ पे उन्नीस हज़ार, यानी कि लगभग अढ़ाई गुना से थोड़ा ज़्यादा हो गया। मतलब अगर दो हज़ार और मिल जाते तो आपको थ्री टाइम्स का रिटर्न मिलता। तो इस स्ट्रैटेजी में आप ध्यान रखिए हमेशा, अगर टू टाइम्स या थ्री टाइम्स का आपको प्रॉफिट आता है तो आपको निकल जाना चाहिए। आपको ये Weekly वाली ट्रेडिंग में आपको आप फोर टू फाइव टाइम्स का टारगेट नहीं रखना चाहिए। वो आप Intraday में कर सकते हैं, एक्सपायरी पे कर सकते हैं, बट वीक डेज में नहीं करना चाहिए। तो हंड्रेड परसेंट रिटर्न भी काफ़ी होता है, अगर सात हज़ार लगा के सात हज़ार आपको मिल रहा है तो इट इज़ अमेजिंग ना। लेकिन अगर आपको यहाँ पे डबल से ज़्यादा मिल रहा है, ढाई गुना तीन गुना, तो दैट इज़ सुपर रिटर्न, तो आपको निकल जाना चाहिए। एनीवेज, तो थोड़ा सा और आगे करके देख लेते हैं, पंद्रह मिनट आगे करते हैं। तो इस स्ट्रैटेजी में हम देख रहे हैं कि हमारा रिटर्न तीन गुना यहाँ पे हो गया। तो I will recommend you guys बंधु कि आप इस स्ट्रैटेजी को ट्रेड करें, आप प्रैक्टिस ट्रेड करें। पहले प्रैक्टिस ट्रेड करने के लिए आप इसी सॉफ्टवेयर पे ऑप्शन आता है प्रैक्टिस ट्रेड का, आप इस स्ट्रैटेजी को अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप यहाँ पे जाएंगे ऑप्शन पे और option strategies पे जाएंगे, स्ट्रैटेजी बिल्डर पे स्ट्रैटेजी बना करके जो भी स्ट्रैटेजी आप बनाएंगे, ये तो मैंने बैक टेस्ट किया, ठीक है, तो आप उसकी पोजीशन ऐड कर सकते हैं फ्यूचर में। जैसे मैंने बुल कॉल स्प्रेड बनाया, बाय किया, तो यहाँ पे जो हमारी स्ट्रैटेजी है सेव स्ट्रैटेजी, इस पर क्लिक करेंगे, पेपर पोर्टफोलियो पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये सेव हो जाएगा और फिर आपका जो हिस्टोरिकल पोर्टफोलियो है वो सारा आपका दिखाएगा। तो आई वाज जस्ट टेलिंग कि अगर आप ये स्ट्रैटेजी अप्लाई करते हैं तो पहले पेन पेपर पे करें, रियल मनी से करते हैं तो प्लीज़ किसी के गाइडेंस में करें, और अदरवाइज़ आप बेहतर होगा कि इसको किसी अच्छे टीचर से, एक्सपीरियंस टीचर से पहले सीखें, सारी बारीकियों को समझें और फिर अप्लाई करें। अगर आप Option Trading अभी अप्लाई कर रहे हैं, पहले से एक्सपीरियंस है, तो बेधड़क बंधु ट्राई करो इसको, कमेंट बॉक्स में लिखो, मेरे को बताओ कि ये स्ट्रैटेजी ने काम किया या नहीं किया, आपका कितना प्रॉफिट हुआ या नुकसान हुआ, अगर नुकसान हुआ तो क्या आपने स्टॉप लॉस पे एग्जिट करी या कहाँ पे साइकोलॉजिकली फंस गए। तो आप इस वीडियो को लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करो, और मैं वादा करता हूँ कि अगर इसके ऊपर हज़ार लाइक आते हैं और ज़्यादा नहीं सौ डेढ़ सौ भी शेयर्स हो जाते हैं, शेयर हो जाता है ये वीडियो, तो मैं आपको Intraday में एक्सपायरी डे पे इसी स्ट्रेटजी को कैसे अप्लाई करते हैं, नॉन डायरेक्शनल किसी भी डायरेक्शन में जाके फ़ायदा कैसे दिलाएगी, ये मैं आपको सिखाऊंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, see you soon.
Investments in securities markets are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.